हेलो एवरिवन वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल एजी हिस्ट्री कंपैनिन आम अस्ता गांधी इन दिस वीडियो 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 कोवर अब्जेक्टिव टाइप कोस्टेंस ऑफ ब्रिक्स, बीड्स और बॉन्स दाहरपन सिविलाइजेशन इस वीडियो की हैल्प से आपकी सारी रिवीजन हो जाएगी मतलब जो भी कोशन्स आपने पार्ट वन टू और थी में पड़े हैं उसी उन ही में से यह कोशन्स कुछ हैं जो वन वर्ड वन मार्क्स के आते हैं तो अगर आपने वो वीडियो ध्यान से देखिया तो शूरली य पर चलता है कि दू बूल अरपट पंस के लिए जाने पेचाने थे तो कुछ रिप्रेजेंटेंशन मिली हैं सील्स पे एंट टेराकोटा मोडल्स पे जिसे में पता चलता है कि बुल वहां पे जहने पर जाने थे हाउ मैनी अरली हरपन साइट्स वर अबेंडन एट सिंध मतलब यह मॉस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन है आंस्वर इस ट्वंटी नाइन हाउ डू वी हाउ डू वर कंस्ट्रक्ट दा लाइफ ऑफ और्डिनरी पेपल की लाइफ हमने कैसे कंस्ट्रक्ट की बाइविदेंस ऑफ हाउसे पोट्री ओर्नामेंट्स टूल्स एंड सील्स फाउंड एट अरपन साइट्स पर जो भी शोटू गाई इन अफगानिस्तान नेक्स्ट वन इस टर्रकोटा मॉडल्स ऑफ प्लफ हैव विन फाउंड एट साइट इन चौलिस्तान एंड बनावली नेम्दा हरपन साइट वे ट्रिस ऑफ वाटर रिजर्वियर्स हैव इन फाउंड धोलावीरा इन गुजराथ नेक्स अब यह स्टेटमेंट दे रखी है इट हैस बीन कैलकुलेटिड यह वन लेबरर मुवड रफली अ क्यूबिक मिटर अफ अर्थ डेली जस्ट वूट दा फांडेशं इन प्लेस इं प्लेस इंप्लेस इंप्लेस इंट वूट यह बता रहा है कि इतना अरिया बड़ा था उस कुछ प्लेंड होती थी और इट रिक्वायर दा मोबला मोबिलाइजेशन ओफ लेबर अट लार्ज प्लेस लेबर इन लार्ज स्केल सॉरी इनका आई थोड़ा मिसिंग है आपट जस्ट कर लेना विच ओफ दा फॉलॉइंग फेक्टर्स वोस नोट एन इंडिकेटर अफ नाइस को नसा प्लेंड का इंडिकेटर नहीं रहीं सीस्टम तो है डिल्डिंग चंट्रक्टीड अन बिल्डिंग चंस्ट्रक्टीड ऑन बिक प्लेटफोर्म्स है अज चैश्रे जैटिटा इच्स नहीं है तो युनीप तिछीर आउट डिक्स यू ज़नीग को बता है कि ratio use के आ जाता था length was four times of height and breath was also two times of height next one is who is known as the father of Indian Archaeology Alexander Cunningham state weather true or false अभी true है या false है यह बताना है इन अपन civilization the houses were built first and then the streets with the drain were laid out यह हमने पढ़ा है first part में this is true है नहीं sorry अच्छा इसमें यह दे रखा है houses were built first नहीं houses नहीं बनाया जाते थे पहले drains बनाया जाती थी then houses were built देख लो अब अच्छा इसी गलते करते हैं मैंने पढ़ लिया हां मैंने imagine कर लिया कि यहां पर houses लिखा हुआ है तो मैंने स्कुट्री कर दिया और ऐसी में वाल अलॉंग विद्धा स्ट्रीट मतलब हर हाउस की एक वाल जो होती थी वह स्ट्रीट ड्रेंस के अलॉंग होनी चाहिए थी दा केर फुली लेड़ आउट रेने सिस्टम इन अपेरेंट कंसर्ण फोर डैश मतलब जून का डेने सिस्टम था वह किसके लिए से कंसर्ण थे हाईजीनिक कंडिशन के लिए सब्सक्राइब विदिन डैश वोस नोट वॉल्ड ऑफ बट जस्ट बिल्ट एट हाइट यह हमने सोर्स बेस कोश्चिन में भी किया था जो सिटेडल है कहां का कौन से एरिया का जो वॉल्ड ऑफ नहीं है बट जस्ट बिल्ट सब्सक्राइब नेक्स्ट वन इस विचा दा टू फीचर्स ओफ अरपन अर्किटेक्ट्चर देपिक्ट एंड अपेरेंट कंसर्ण फॉर प्राइवेसी मतलब कुछ ऐसे विचर्स बताने हैं अर्ट अर्किटेक्ट्चर के जिन से हमें पता चले कि महां पर प्राइवेसी भी कंसर्ण थी तो नो विंडोस इन दा वोल अलॉंग ग्राउंड लेवल मतलब ग्राउंड लेवल पर कोई भी विंडोस नी थी वोल में अन दा में एंट्रेंस था मां का देट दोस्का नी देता था इंटेर और कोट्याड का विच फीचर ऑफ टाउन पैनिंग इन महां विचावर डिपिक्टर कंसर्ण फॉर हाईजीन अब हमें पता है जो स्टीट दर्श थी तो पहले ड्रेंस बनाई जाती थी देन हैं सोरी चंस्ट्रक्षन ऑफ हाउसी की जाती थी मतलब पहले ड्रेंस बनाई जाएंगी क्योंकि द्रेंस इस मोस्ट इंपोर्टेंट फोर ह हाईजिनिक कंडिशन उसके बाद हाउस की कंस्रक्शन होती थी और इच हाउस हैडिट साउन बाथरूम पेवड विद ब्रिक्स मतलब हर हाउस के पास उसका खुद का बाथरूम होना चाहिए था मतलब किस से बना हुआ ब्रिक्स से बना हुआ डैश इस्टीमेटिड नंबर इस्टीमेटिड वेल्स कितने हैं 700 वर्ट वॉस दा पैकुलेर फीचर ओफ दा वैल्स बिल्ट इन दा हाउस इन दा महुंजदार मोहुंजदारों में जो वैल्स बिल्ट किये गए हैं उसके पैकुलेर फीचर मतलब वह एक रूम में बनाया जाता था जो आउट साइड से अगर कोई पाचर भाई भी जा रहा है तो वह भी यूज़ कर सकते थे मतलब वह रूम भार की सरफ होता था ताकि मतलब सेवा भी करते थे आते जातों लोगों को पानी पिला जयते थे बड़े पुन्य का काम थे मतलब भोट ही क्या बोलते हैं इंसानियत थी उनके अंदे आज खल तो चोड़ो नेम टू इस्टिंक्टिव च्ट्रक्चर्स फाउंड ऊंदा सितादल सितादल में कौन सी डिस्टिंक्टिव स्ट्रक्चर्स मिल है यह वेरहाउस ऐन्ड ग्रेट बात एट में लोथल में जो हौशी हिसके बने होते थे मड ब्रिक्स मतलब उनकी इतनी वो थी हाईजिन के लिए इतने कंसर्ण थे कि हाउसी तो वो मड़ीक्स के बनाते थे लोथल में लेकिन ड्रेंस वर मेड ओफ बर्ण ब्रेक्स वर्ट वर्ट वर्डा स्ट्रॉक्चर्ष फांड ओंदा सीथाडल प्रोबैबली यूज़ फॉर मिले हैं वो बैसिकली किसके लि अब पर पोशन ओफ दा वेर हाउस वर प्रोबैबली मेड ओफ वूड मतलब जो वेर हाउस का पर पोशन था डैट इस मेड ओफ वूड और जो नीचे वाला था दैट इस मेड ओफ ब्रिक्स जो डिके हो चुका है विच मैटेरियल्स वर यूज़ तो यह आ गया भी मैंने वूड वाला ठीके हो चुका है और लॉवर पोशन भी बाकी है नेक्स्ट वन इस डाइश वाज रक्टेंगूलर टैंक सभी को पता है ग्रेट बात वर्ट वाज़ पॉपस ऑफ ग्रेट पात रिच्वल स्पेशल रिच्वल बात मतलब कोई धार्मिक स्नान के लिए नेम द कोईशन भी है मैंने पढ़ा दिया है गो एंड चेक आउट पार्ट वन ओफ बिक्स बीड और जाहरापन सिवलाइजिशन बाइ आस्ता गांधी तो डैश हैस बीन फाउंड इन दा व्यूर्यों सो बोथ मैन एंड वूमें क्या दोनों में मिला है ज्वेलरी मतलब आप आपको जरूर आते होंगे अगर आपने अच्छे से स्टेडी की है तो लिस्ट फ्यू अब्जेक्स जैट वर फाउंड इन दा ब्यूर्यों संग्रेव सो फर आप पोईट्री और्नामेंट्स और कॉपर मिरा नेक्स्ट वन इस नेम दा तू कटेगरीज विच दा अच्छे अच्छे लिए वर मेड ओफ चले लेक्ड जाता तो इनकी वैल्यू जदा हाई नहीं होती तो देली यूस की जो चीजों से बनाई जाती रही वाट इस वाइंस ऑन्स एक मैंटीरियल अट इसमेड़ और ग्राउंड सेंड जो ग्राउंड का सेंड थैट इस विट तो फिर उसको पका लिया अच्छे से यह फोर्ट क्या है ओब्जेक्ट केरफुली बाइदा पीपल ओफल इंसाइंड कंटेनर सच आज पोर्ट मतलब होट क्या होता है जो चीजे उस टाइम के पीपल संभाल के रखते थे पोर्ट में जैसे जोएलरी होगी गोल्ड वगरा हो श्राइश घ्रीफुली मतलब संभाल के रखना कहीं दबा दूब रखते थे औब्जेक्ट केरफुली बाइदा पीपल ओफन इंसाइड कंटेनर किसमें कंटेनर में रखते थे सच आज पोर्ट ने म्डा टू लाज सेटल्मेंट्स ओफ इंदर्स वैली सिविलाजेशन चानहुदारो वोजर टिनी सेटलमेंट एक्सक्लूजिवली डिवोटी टो डैश अभी एक कोशन भी था एक कोशन की पुरी स्टेटमेंट है अगर आपने पार्ट वन में था पार्ट टू में था अगर वो देखा है तो इसका अंसर तो पका याता होगा नेम सम उफ दा मैटिरियल विच वर यूज तो मेंग बीड्स बनाने के लिए कौन से मैटिरियल यूज होते थे जैसपर क्वार्ट्स क्रिस्टल स्टीटाइट शेल फाइन स्टैरकोटा शेल कोपर गोल्ड और ब्रोंस अभी आपको सारे याद करेंगी जूरतनी है तीन चार क्योंकि यह तो इसमें तो क्यूंकि यह तो सारे ही रह ऑं फिर चॉब्स सारे और जूरतनी ब्ड़ाइट ओक्यूंक्हे दिखा टार्रुकूंत as a raw material easily available था तो दीज आर दा स्पेशलाइज सेंटर्स फॉर मेकिंग शाल अब्जेक्ट्स लिस्ट फ्यू अब्जेक्ट्स देट वर मेड़ अफ शेल्स इन दा इंडर्स वाली सिविलाइजेशन कुछ अब्जेक्ट्स बताओ जो शेल के बने होते थे लेडल सेंड बैंगल् एफ्चान से यह लेटे अब यह पर्त टु से वान ब्लम और रच घिस घ्कषान से लस्ता करे कि भाक बाचतान कि झीज्ँन और आ सुपर पह्ट्वारिदॉम टोगर आ आपन प्रोक्रूड कोपर फ्रॉम कोपर कहां से आते थे खेतरी रीजन राजस्थान वह अभी एक स्पेशल सेंटर है कोपर का अभी एट प्रेजेंट डे इंडिया एंड गोल्ड कहां से मंगवाते थे साउट इंडिया करनाट का डैश्वाज नौन फोरिस्टिंक्टिव नौन हरपन पोईट्री एंड अन्यूजवल वैल्थ ओप कोपर अब्जेक्ट्स इन हरप इन वह किसके लिए जाना जाता है अपनी दिस्टिंक्टिव नौन हरपन पोईट्री मतला हरपा से उसकी पोईट्री मैच नहीं है एंड अन्यूजवल वैल्थ ओफ कोपर उसके पास भर भर के कोपर के अब्जेक्ट्स की वैल्थ है इस देट कल्चर इस गनेश्वर जोधाप इस इस वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन ओमन वस कॉल्ड डैश भाय हरपन्स ओमन को क्या कहते थे मगन कहते थे नेक्स्ट वन इस मैलूहा इस वन अफ दा मोस्ट पॉपलर नेम यूस फोर डैश रीजन अब मैने जब यह पार्टू में कॉस्टन करवाय था तब बिसिक क्योंकि इतनी ज्यादा डीफ स्टेडी अब मतलब अब पता चला ना वन वर्ट से कुछ अलग चीज़े पता चलती है तो वहां फिर मैंने चेक किया कि हां हर अपन लिजन लिखा हुआ था तो देखो अब जब हम साथ सत पढ़ते हैं तो नहीं चीज़े पढ़ने का मिलता है तो फिर इस मैसोपोटैमिन टेक्स में मैलूहा के लिए बहुत सारे पोइंट्स हैं मतलब जो मैलूहा की करेक्टर स्टिक्स बता रखें वह सेम करेक्टर स्टिक्स हर अपन की होंगी स्की अगोर्डिंग तो सार्क लॉजिस्ट हजाबर्डं वakt पिकोफ मेसोपोट्यमें टेक्स में मैलूहा की लिए एक स्टीटमेंट तरह तो हजाबर्ड के यह हैं एक पीकोफ है मेसोपोटामियन टेक्स में मैलूहा को क्या बताया गया है एज लेंड ओफ सीफेरर्स ठीक है वाट वाल इंफोमेशन दिल्ला अरपन सिलकन वे अडिंटिटी ओफ दसेंडर अधर इंफोमेशन नेक्स वन इस राइट अवाव दस्क्रिप्स एंग डेव दोन सीफ मतलब जो सील्स है उनकी क्या स्क्रिप्स के बारे में लुए क्या कुछ सोर्सिस बताव जो हमें स्कृप्स के बारे में बताते हैं सील्स कौपर टूल्स जृल्लि और बॉं रोड नेम दा स्टोन विच्टी दा हरफ पन वेट्स वर मेड़ हरफ पन में वेट किसके बने होते थे चर्ट के यह तो सभी को आता होगा हमने पार्टू में पड़ा है वाट वर्द समॉलर वेट प्रोबैबली यूस्ट फोर वेइंग ज्वेलरी एंड बीड्स यह भी सेम कोशन था यह तो पूरा कोशन थाउस की पूरी स्टेटमेंट थी तो यह तो सभी को आता ही होगा नेक्स वन इस गिव सम अव दा रिजन्स फोर डेटरियोशन डेटरायोरेशन ओव महुंजदारों मतलब महुंजदारों के खतम होने के क्या क्या रिजन से नेक्स नेक्टर जनल अव एसाई एंडिस कोशन था हूँ इस पूरमदारा पूरमदारा इस इंद्रा अर्यन गोर्ड वर्डिएट बिट्विन जियोड्स देल्स थियोरी इफ डेटरेशन ओ महुंजदारों एंड डेट ओफ रियम वीलर्स मतलब जियोड्ड डेल्स की थियोरी क्या थी डेटरेशन ओफ महुंजदारों और रियम वीलर्स की क्या थी तो जियोड्ड डेल्स थियोरी का यह माना जाता था मतलब वो यह मानते थे क्या बोल गया मतलब वो यह मानते थे there was a slaughter of animals and people यह fast fast करवाने के चक्कर में जबानी लट खड़ा जाती है there was a slaughter of animals and people मतलब वहाँ पे animals and people को मार दिया गया था मसेक कर हुआ था R.E.M. Willers के क्या थे कि climate, economic, political deterioration led to ultimate deterioration of the civilization मतलब climate changes हुए economic and political causes की वज़े से इनका deterioration हुआ Who was the first director general of ASI? First was Alexander Cunningham During archaeological excavation of the mean 19th century archaeologists prefer to use Dash as a guide to investigations तो उन्होंने क्या किस basis पे सारी investigation की the written word जो written words say that is text and inscriptions Cunningham's main interest was in archaeology of which period यह थो हमने Cunningham पे पूरा question किया है कि उनका interest किस्पे था early historic and later periods पे next one is Cunningham's used Cunningham's अच्छा plural बना दिया वा बेट्टे Cunningham used the accounts left by Japanese who had visited the subcontinent between the 4th and 7th century CE to locate early settlements to your falls तो सभी को पता है कि भई आपनीज आए नहीं थे तो वो कौन से अकाउंट से चाइनीज के अकाउंट से तो इस इस फॉल्स स्टेट्मेंट मतलब जब मिस्टर कर निंगम ने अपनी साइट थोड़ी रिस्पेक्टर दे देते हैं वाई आर्केलोजिस सर्वे ओफ इंडिया के फॉस्ट डारेक्टर जनरल थे तो विस्ट काइंड ओफ आइटीफेक्टस डिद रिकवर ऐड उनहीं एट इफक्ष को रिकवर करने की ट्राइकी जो उनको लगताथा था यह उसाज़ा वाई केनिंगंगम्स के फ्रेमवक में क्यों फिट नहीं है यह अराप्पा का जो यह फ्रेमवक है क्योंकि कनिंगंगम्स में में इंट्रस्टीड थे अरल हिस्टॉरिक एंड लेटर पिरेड में ठीक हैं तो जो चाइनीज पिल्ग्रिम्स के जो वह अकाउंट से उसका नहीं था हर अपप और ऊने क्या सेटी के था चैनली पिल्ग्रिम्स के काउंट से टी तो हर अपा उनके इस फ्रेम वरक में सैंडी बैटा था विट वाज्वा दा कर निंगम's उसकी मिसकंटेप्शन तो मीन हों इस्टी वूिस इन लगता था जो इंडिन हिस्टी अनों उसकी सिटी इस कोन सी थी गंगा वैली What is a Mound? Mound क्या होता है? When people continue to live in same place मतलब जब people same place पे रहते हैं उसका constant use करते हैं फिर reuse करते हैं landscape का that results in build-up of occupational debris मतलब occupational एक debris सा बन जाता है मतलब debris you know की जैसे मिट्टी उपर चठ्टी गई चठ्टी गई चठ्टी गई यू पहार type लगा लो तो that is called as a mound, next one is abandonment or desertion what are called dash can be identified by the absence of such traces, this is sterile layer, सभी को पता है sterile layer ही थी, जहां पे abandonment or desertion के मतलब उनको identify किया था, मतलब जैसे किसी भी जो layer है वो absent है तो उससे पता चला जाता था कि यहां का abandonment हुआ है, या desertion हुआ है, brief or permanent abandonment results in dense, मतलब जो brief or permanent abandonments होते हैं उसका results in alteration of landscape, मतलब landscape का पूरा alteration हो जाना, alteration मतलब बदल जाना, alter करते हैं न, by wind, water, activity or reason, बट उसका reason कोई भी हो सकता है, wind, water and soil erosion, occupations are detected by traces of ancient material found in layers, which differ from one another in dash and dash and artifacts that are found in them, मतलब जो occupations के traces मिले हैं उनमें differences क्या होता था, color and texture का, generally the lowest layers are the oldest and highest are the most recent, सभी को पता है, जो lowest है वो पुरानी होगी, जो highest है वो क्या बोलते हैं, most recent होगी, तो this is true, seals were discovered in Harappa by archaeologists, such as in the early decades of 21st century, देयाराम सानी, मतलब कौन से archaeologists हैं जिन्होंने seals discover करी थी, that is, देयाराम सानी, dash found seals, similar to those found in Harappa, मतलब हरपा की जैसी seals किसको मिली थी, आर्डी बेनर्जी, राखलदास बेनर्जी, at Mohonjodara, Mohonjodara मिली थी, मतलब हरपा की seals किसने discover की थी, देयाराम सानी में, लेकिन हरपा जैसी मिलती जूलती, जो Mohonjodara मिली है, वो किसने discover की, आर्डी बेनर्जी में, leading to conjecture, that these sites were part of a single archaeological culture, मतलब उनको इनकी वज़े से यह पता चला, कि हरपा और Mohonjodara की seals मैच कर रहे हैं, तो उसकी वज़े से यह पता चला, कि these both sites were a part of a single archaeological culture, in 1924, John Marshall, he was the director general of ASI, announced the discovery of a new civilization, सभी को पता है, 1924 में, John Marshall ने new civilization का discovery की announce की थी, in 1924, Marshall left India 3000 years older than he found her, नेम दबू कि हमने जोन माशल का जब, जोन माशल पे एक brief क्या बोलते है, पैराग्राफ मतलब एक कोशन था, ब्रीफ कोशन वो पढ़ा था, तो उसमें पता था, SN Roy नाम के एक archaeologist है, उन्होंने यह quotation दी थी, कि माशल लेफ्ट इंडिया 3000 years older than he had found her, और वो बुक कौन सी थी, The Story of Indian Archaeology, जोन माशल's announcement was significant because, जोन माशल के announcement थी उसको इतनी importance क्यों दी गई, उसका reason बता रहे है, The word new, क्योंकि word को पता ही नहीं था new civilization, और उसके बाद यह भी पता चला कि that is also contemporary with Mesopotamia, तो यही दो reason थे जिनकी वजह से उनकी announcement इनती important हों दी गई, तो this is true, Next one is, John Marshall was the first dash to work in India, John Marshall was the first professional archaeologist to work in India, और वो अपना experience कहां कहां से लेके आया थे, Greece and Crete से, Why was valuable information about context of find irretrievably lost during John Marshall's time, मतलब उन्होंने जो excavation की उसकी वजह से कुछ valuable information lost होगी, क्या करान था, Because he ignored the stratigraphy, means studying layers by layers, So, उसकी वजह से वह एक time period consider ही नहीं कर पाई, कि यह object यह artifact कौन से time period से belong करता है, Next one is, who took over as director general of ASI in 1944, तो सभी को पता है, REM Wheeler, 1944 में पॉइंट के गए थे, Which problem was present during John Marshall's time was rectified by him, मतलब उन्होंने कौन सी problem correctify किया, गाइडर थे और तो वो क्या लेके आये थे, अपने साथ एक military precision, उनके पास एक experience था, तो प्रैक्टिस दा आर्केलोजी, which is the latest in the city, अच्छा इसमें gap आएगा, मैं सूच रही है कौन सा वर्ड है, this is in the city, in the city के बीच में gap नहीं है, तो यह आभी मैचिन कर लो, which is the latest in the city discovered, तो इस धोला वीरा, आजा, next one is, specialist from subcontinent and abroad, are using the modern scientific techniques include, अभी मैंने पढ़ाया था, कि जो अब new questions हैं उसमें पढ़ाया था, तो वो क्या करने, surface exploration, to recover traces of clay, मतलब जो modern scientist हैं, वो क्या कर रहे हैं, जो नहीं टेक्निक्स हैं उसमें क्या इंक्लूट करें, surface exploration, name the material evidence found by archaeologist for reconstructing the weapon life, आपन लाइफ के लिए कहों से evidences मिले हैं, material evidences, पतलब जो material हैं, poetry, tools, ornaments and household objects, how archaeologists classified their findings in Harappa, तो archaeologists ने कैसे classify किया, material infection इस पर हमें एक long question भी पढ़ चुके हैं, next one is, what do you mean by linga, linga is a polished stone, that is worshipped as a symbol of Lord Shiva, अभी आपको पता हिया है, लिंग, shriveling होता है जो, तो वही है, when was Rigveda compiled, between 1500 and 1000 BCE, which name is used for Lord Shiva, in later Quranic texts, rudra, यह भी हमने लास्ट वीडियो में study किया है, what do you mean by shamans, shamans are men's and women's who claim magical and healing powers, मतलब वो मानते थे कि उनके पास magical and healing powers है, और उनके पास ability है, to communicate with other words, मतलब उद्धू बना रहे हैं लोगों को, क्या पता होती भी उस टाइम पर ऐसी शक्ति हैं, बट मेरको believe नहीं है, पता नहीं क्यू believe ही नहीं होता है, लोग कहते भूत भी होते हैं, मैं तो भूतों पर believe नहीं होता है, आव एसे मैं रात को बैठके अके लिए वीडियो बना रहे हूँ, क्या आप था आई जाए भूत अपने आपको proof करने के लिए, sorry, jokes apart, So, thanks for watching, Like, Share and Subscribe my youtube channel, AGI History Companion, thanks for supporting me!